हेलो फ्रेंड, मेरी चैनल सीमा बुंदेली किचन में आपका स्वागत है। आज मैं
बना रही हूँ appe.
यह मैं सूजी से बना रही हूँ और इसके लिए मैंने सूजी ले ली है, छोटे कप से चार कप, और इसमें हम दही डालेंगे दो कप के लगभग। कम ज़्यादा भी डाल सकते हैं, अगर खट्टा है तो थोड़ा कम कर दीजिए। और फिर एक कटोरी भर के पानी डाल देंगे इसमें, और थोड़ा अभी कम पानी डाला है, मिक्स करके देखेंगे, अगर ज़रूरत पड़ेगी तो और डाल देंगे। थोड़ा और डाल दिया है मैंने। अब मैं इसको अच्छे से मिला के और रख दूँगी। और देखिए थोड़ा पानी और डाल दिया है, ज़्यादा पतला और गाढ़ा पेस्ट नहीं
चाहिए है, ऐसा थिक चाहिए है, ना पतला ना गाढ़ा।
मेरा ये बन गया है। मैं इसको तीन चार घंटे के लिए फूलने के लिए रख देती हूँ। और अब दो तीन घंटे हो गए हैं तो मैंने एक एक कप poha ले लिया है, उसको अच्छे से धो के और पानी निकाल देंगे और पानी और दूसरा पानी डाल के इसको भी पन, दस पंद्रह मिनट के लिए फूलने के लिए रख देंगे। और यह यह भी मैंने रख दिया। अब मेरे यह फूल गए हैं दोनों, तो अब मैं इसको लेती हूँ। देखिए ऐसे फूल गई है, सूजी अच्छी सॉफ्ट हो गई है और अच्छे से फूल गई है। और इसके लिए मैंने ये प्याज, टमाटर और गाजर ले ली है, Hari mirch, तो इसको चॉप कर लेंगे और महीन और मोटा जैसा आपको चाहिए हो वैसा कर लेना। मैंने तो थोड़ा बारीक ही कर लिया है। और अब हम इसमें इसको poha को अब हम निकालेंगे, इसका पानी पोहे का जो पानी है पूरा पानी निकाल देंगे और poha को अच्छे से मैश कर लेंगे। मैसर से कर लें या हाथ से, जिससे भी आपको अच्छा लगे। और मैश करके अब इसको हम इसमें सूजी वाले पेस्ट में और मिला देंगे, अच्छे से मिला देंगे। अब अपने टेस्ट के अनुसार नमक डाल देंगे इसमें और नमक डाल के भी अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। देखिए अब ये पेस्ट थोड़ा मेरा ज़्यादा लग रहा है तो थोड़ा सा अलग निकाल के रख देंगे और बाकी में ये मिला देंगे। प्याज टमाटर पूरे में नहीं मिलाया है, ज़रूरत पड़ेगी तो बाद में फिर ले लेंगे। तो इसमें अब हम ये प्याज, टमाटर, Hari mirch, गाजर ये चॉप करके रखी थी वो इसमें डाल लेते हैं। और थोड़ा ज़्यादा है तो ज़रूरत लगेगी, कम लगेगा तो और डाल देंगे इसमें, हम थोड़ा सा और डाल देते हैं। और देखिए अब इसको अच्छे से मिक्स करें करेंगे हम।
और ये मैंने रख दिया है। अब मैं इसमें Hari dhaniya पत्ती को काट के डाल देती हूँ और उसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे हम। और अब मैंने appe का पैन रख लिया है, उसमें तेल डाल देंगे थोड़ा थोड़ा। तेल गरम हो जाए तो थोड़ा थोड़ा ये राई डाल देंगे, काली वाली सरसों, दो दो चार चार दाने डाल देंगे। और इसमें करी पत्ता भी डाल देंगे, मेरे पास अभी नहीं था तो नहीं डाला है। और इसमें करी पत्ता भी डाल देंगे। और अब इसमें ये Sooji का पेस्ट बना के रखा था वो इसमें डाल देंगे और डाल के अब इसको कवर कर देंगे, स्लो गैस में ही रख देंगे। और देखिए यह मेरे पक रहे हैं। और देखिए अब इसको चेक करते हैं पके हैं कि नहीं। और तो हो गए हैं ये। अब हम इनको पलट देते हैं। देखिए अच्छे से हो गए हैं, अच्छे से पलट भी रहे हैं, चिपक भी नहीं रहे बिल्कुल। और देखिए इसके भी देख लेते हैं, इसके भी हो गए हैं लगभग, तो इसको भी हम पलट देते हैं। Appe के पेस्ट में मैंने सोडा नहीं डाला है और poha डाला है। Poha से अच्छे सॉफ्ट बनते हैं और टेस्ट भी अच्छा लगता है। सोडा तो अवॉइड करते हैं, कम ही डालते हैं सब चीज़ों में हम। और इसको चेक कर लेते हैं हुए कि नहीं, अभी थोड़ा कम हुए हैं, थोड़ा और ढक के रख देते हैं। अब देखते हैं, अब ये हो गए हैं, सिक गए हैं, तो अब हम इनको निकाल देते हैं। देखिए मैंने निकाल लिए हैं, देखो कितने अच्छे सिके हैं और कितने अच्छे दिख रहे हैं देखिए। तो अब मैं दूसरे वाले को भी देख लेती हूँ, वो भी मेरे सिक गए हैं, थोड़ा ज़्यादा सिक गए हैं एक साइड से। तो अब मैं दूसरे राउंड के इसमें डाल देती हूँ तेल डाल के, तेल डाल के और
थोड़ा थोड़ा तेल डालेंगे और इसके बाद हम राई डाल देंगे, सरसों के दाने, काली वाली सरसों, और वो डाल के फिर ये appe का पेस्ट इसमें डाल देंगे, एक एक चम्मच से भर के डाल देंगे। अब इसको हम ढक के रख देते हैं, स्लो गैस में ही रखना है, स्लो और मीडियम में। और अब हम इनको सर्व करते हैं। देखिए ये मैंने appe ले लिए हैं, उसमें dahi डाल दिया है और ये मीठी चटनी इमली की वो डाल दी है और इसमें भी डाल देते हैं। इसमें dahi नहीं डाला है, बेटा मेरा नहीं खाता dahi तो उसके लिए नहीं डाला है। इसमें चटनी बस डाल देते हैं और ये Pyaz डाल देंगे, दोनों में मैंने Pyaz डाल दी है। और अब मैं इसमें ये हरी चटनी डाल दूँगी, Hari dhaniya डाल दी है और ऊपर से अब इसमें हरी चटनी डाल देंगे हम।
दोनों में हरी चटनी डाल देंगे हम। और हरी चटनी मैंने धनिया पत्ती, adrak और थोड़ा सा lahsun, Hari mirch और थोड़ा सा नमकीन भुजिया डाल के बनाई है। इस ऐसे बनाने से अच्छी हरी दिखती है, काली नहीं पड़ती है। और ये मैंने Hari mirch डाल दी इसमें और थोड़ा थोड़ा नमकीन भुजिया वाला डाल दिया है, पतला वाला bhujiya sev। और ये डाल के अब हम इसमें थोड़ा सा ये मसाला वाला namak है मेरे पास, Tasty namak, तो वो डाल दिया है। आपके पास नहीं है तो आप जीरा और चाट मसाला भी डाल सकते हैं। तो मेरे पास ये वाला Tasty namak है तो मैंने ये डाल दिया है दोनों में थोड़ा थोड़ा। और इसमें जीरा या चाट मसाला आप डाल सकते हैं। और अब मैंने ये अनार डाल डाल दिए हैं। और देखिए मेरे कितने अच्छे दिख रहे हैं, खाने में भी यह बहुत अच्छे बने हैं। अब मैं दूसरे राउंड के भी बना लिए हैं और ये आपको तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए कितने सॉफ्ट बने हैं और कितने अच्छे बने हैं। देखिए कितने सॉफ्ट हैं। Poha डालने से बहुत सॉफ्ट बनते हैं। आप लोग भी ऐसे ट्राई करिए। आप लोग कैसे बनाते हैं ज़रूर से बताइए। और इस तरह से आप ट्राई करिए, बहुत अच्छे बनेंगे। सॉफ्ट, सोडा भी नहीं डालना पड़ेगा, बहुत अच्छे बनते हैं ऐसे। देखिए अब हम आपको ये तोड़ के दिखाते हैं। देखिए कितने अच्छे बने हैं, सॉफ्ट और जाली वाले, जालीदार बने हैं। और और ये देखिए सिक रहे हैं, कितने अच्छे हैं। और आपको मेरी recipe पसंद आए तो आप मेरी चैनल को please like, share and subscribe करिए। Thank you for watching. Bye bye.